लेलो फ्रेंड्स, वेकम दू माई चैनल भीवियफन्ट, फाइनली स्कूल फीम मनेजमेंट का आज ये पंपलीट हो गया है, जिसमें हम रिसीट बनाना आपको बताएंगे, वित ड्यूज बाइलेंस के साथ, जैसे कि आप यहाँ पे देखें कि इस बच्चे का अगर मुझे रिसीट प्रिंट निकालना है, तो यहाँ पे आप अक्तूबर का अगर आप निकालते हैं, तो आप यहाँ पे देखेंगे कि जो आपका PDF जनरेट हुआ है, वो क्या हुआ है कि 67,000 बाइलेंस बता रहा है, प्लस यहाँ पे आपका जो भी उस डेट में रिसीव हुआ है, उ इसमें आप देखेंगे कि 57,000 बाइलेंस है, क्योंकि इसके पहले 67 था, अक्तूबर में एक और पेमेंट आ गया, तो यह 57 हो गया, लेकि जैसे ही अगर हम इसे नॉमबर में प्रिंट करते हैं, तो यहाँ पे चलेंगे और नॉमबर का प्रिंट करेंगे, और अब प्रिंट आइड हो गया, तो यह टोटल हमारा हो गया 63,000 और 20,000 जो रिसीव हुआ, तो हमारा बाइलेंस जो बच गया, वो 43,000 हो गया, और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है आज के टूटोरियल में, कि आप अपने डाटाबेस में देखेंगे कि केवल दो सी सीट है, एक है, जिसमें क मात्र एक वार लिखा हुआ है, तो ही वगरा का डिटेल, और दूसरा सीट जो है, वो केवल रिसीट से रिलेटेड है, तो यह कैलकूलेशन कैसे कर रहा है वर्चुली, इसके बारे में आज हम सिखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो अच्छा लग हमें क्या करना होगा, एक फॉर्मेट बनाना होगा, फॉर्मेट हम बनाएंगे कहां पे, तो हम फॉर्मेट बनाएंगे अपने एकसल सीट में, तो जहां पे हम यहां पे इंसर्ट करेंगे एक एकसल सीट, अब यहां पे हमें किस तरह का निकालना है, पहले प्लान कर लिए, तो हम चाहते हैं कि A4 size में आधा आधा यानि एक ही page पे दो receipt निकले, एक हमारे parents के लिए और एक हमारे school के लिए, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं कि इसका जो page size है, यहाँ पे चलेंगे, page layout में चलेंगे, यहाँ orientation में जाएंगे और इससे land escape कर देंगे, तो आपका page यहाँ तक आगया, अब देखिए, अब हमें क्या करना है कि दो page बनाना है, तो दो page बनाने के लिए सबसे पहले एक हम बना लेते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे अपने company का, अपने school का नाम, हम यहाँ पे लिख देते हैं, BVA, Fun, Modern School, right, अब इससे हमें क्या करना है, merge करना ह तो यहाँ पर इसको merge कर लेते हैं और merge करने से पहले यहाँ पर दो-तीन चीज और लिख लेते हैं जिससे कि हमें size बनाने में आसानी हो जाए क्या-क्या लिखना होगा? अब हम यहाँ पर क्या करेंगे? सबसे पहले यहाँ लिख देंगे session तो session हो गया कि कौन सा session है यह capital में ही लिखेंगे इसे session उसके वाद हमारा हो गया यहाँ पर receipt number तो हम receipt number यहाँ पर देते हैं then इसके कुछ आगे चलके हम यहाँ पर लिख देंगे receipt का date तो receipt date कर देते हैं done तो यह हमारा हो गया यहाँ पर पहला section तो हम एक काम करते हैं हमें पता चल गया कि यहाँ से लेकर यहाँ तक पहला data आएगा तो हम इसे क्या करेंगे एक चीज और देखिए कि यहाँ पर total column कितने हैं 1,2,3,4,5,6 अब इधर देखिए 6 है एक छोड़ने के बाद 1,2,3,4,5,6 तो 6 column इधर भी है तो हमारा काम चल जाएगा तो हम इसे क्या करेंगे यहाँ पर इसे यहाँ से लेकर यहाँ तक इसे merge कर देते हैं और इसे थोड़ा बरा करके bold कर देंगे और यहाँ पर इसके नीचे हम लिखेंगे कि यह क्या है किस चीज का form है तो हम यहाँ पर insert करेंगे shape तो चलिए एक shape यहाँ पर insert करते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक इसे थोड़ा नीचे कर देंगे और इसमें जो color देंगे बहुत light color कर देंगे जिससे के अच्छा लगे देखने में और इसमें हम लिख देंगे payment receipt और इसको कर देंगे हम center तो home में गया है यहाँ पर इसे center align किया इसे थोड़ा सा बरा करके इसे bold किया और जो four color है मतलब ही font का जो color है उसे हम कर देंगे black ठीक है क्योंकि print आपका black में निकलना है अगर भले ही इसके background को odd light करना है तो हम इसके background को odd light कर सकते हैं अब यहाँ पर इसे session आ गया receipt number आ गया receipt date हो गया इसके बीच का जो gap है थोड़ा सा कम करते हैं और इसके नीचे एक line देते है अच्छा लगने के लिए just अब यहाँ पर हम लिखेंगे student name student name बड़ा होने दिए कोई दिक्कत नहीं इसे बाद में हम correct कर लेंगे student name के बाद आएगा class तो यहाँ पर हम class डालेंगे उसके बाद इसके नीचे डालेंगे हम right station id या student id भी लिख सकते हैं आप तो हम यहाँ पर student id लिख देंगे या student id को हम यहाँ पर कर देंगे ज्यादा सही रहेगा क्योंकि session यहाँ हैं तो student id यहाँ पर रहेगा हलागि student id यहाँ पर दे दे चलेगा तो यहाँ पर student id हो गया तो इसे हम right alignment करते हैं इससे हम this side भने देते हैं इससे कोई दिक्कत नहीं अगर आप ऐसे ऐसे भी कर देते हैं तो भी यह सही लगेगा अब student name को भी right alignment और school class को भी right alignment कर दिए फिर इसके नीचे एक line दे देंगे यहाँ पर हमें क्या-क्या देना है तो दिखे इसके लिए हमने यहाँ पर क्या-क्या बनाया था activity fee, admission fee, activity, annual, tuition fee, transport fee यह 4-5 चीजे थी तो इसको हम यहाँ से copy कर लेते हैं और यहाँ पर चलके इसके नीचे जाके यहाँ पर पेस्टे special में करके value कर देंगे और इसे ट्रांस प्रोज कर देंगे तो यह आ गया लेकिन हम यहाँ पर अलग-अलग receive नहीं करेंगे क्यों receive नहीं करेंगे क्योंकि देखो यह छोटे school के लिए बंडा है और उन लोग को क्या होता है न कि वो अलग-अलग पैसा नहीं लेते हैं मानलो कि सारा मिला के पचास जार रुपया हुआ तो सभी parents वो हैं एक साथ तो पैसा देते नहीं है अब वहाँ पे वो बारबर हमें बताना पड़ेगा कि क्या admission के लिए 20,000, activity fee के लिए 10,000 तो इससे अच्छा है कि एक साथ total amount receive कर लो कि कितना पैसा आया है आपके पास तो हम यहाँ पे उसी चीज को बना रहे हैं बट यहाँ पे यह लिखना जरूरी है कि किस-किस के against में हम पैसा ले रहे हैं तो इन सब चीजों के लिए हम आपसे पैसा लेते हैं जो कि जब हम statement बनाएंगे तो वहाँ पे detail में आयेगा कि किस चीज का billing जो है कब-कब हुआ है अब देखिए यहाँ पर यह सारे कुछ आगे फ़रा सा gap दे देते हैं इसमें अच्छा लगेगा तो थोड़ा यहाँ gap दे दीजिए इसे center alignment कर दीजिए और यहाँ भी center कर देते हैं sorry इसे left alignment ही रहने देते हैं ओके और यहाँ पे amounts आएगा तो यहाँ पे आभी क्योंकि हम अलग-अलग नहीं दे रहे हैं तो एक ही जगा देना है तो हम एक काम करते हैं इन सब को एक जगा merge कर देंगे merge कर देंगे जिससे कि यहाँ पे सारी value जो भी पैसा मेरे पास आएगा वो हम यहाँ पे दिखाएंगे उसके बाद यहाँ पर एक total कर देंगे तो इसे हम यहाँ पे एक line देते हैं किस तरह का line दें तो इस तरह का line देते हैं इसके उपर और इसके नीचे और यहाँ पर कर देंगे total ठीक है total को भी bold कर देंगे इसे right alignment कर देंगे और यहाँ पर डाल देंगे इसे sorry यहाँ पर इसे total कर देते हैं और इसके side में यहाँ amount in word में भी लिखना है हमने एक गलती किया है यहां पे border अभी हटा दीजे और इसके नीचे लिखेंगे inward inward हो गया उसके बाद आप यहां पे हम line देंगे यहां select करेंगे तो इसको देंगे हम उपर से और यहां पे select करेंगे इससे select कर लेते हैं नीचे की तरह border देते हैं यहां पे हमारा word में आ जाएगा और यहां पे जो रहेगा हमारा number में आएगा sorry यहां पे भी करना होगा हमें तो इसे यहां पे भी कर देते हैं right अब यहां पे जो final हमें चीज देना है वो क्या देना है की balance कितना बचा हुआ है तो यहां पे बाइलेंस एमाउंट भी हम सोग कर देंगे कि टोटल बाइलेंस कितना बचा हुआ है इनके पास पैरेंट्स के बास तो इसे हम ऐसे ही रहने देते हैं और इसे जो है न लेफ्ट लैंगमेंट ही रहने देजिए यह ज़्यादा अच्छा लग रहा है अब सेशन में इसे हम थोड़ा बरा कर देते हैं फिक है इसे हम छोटा कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है और उसके बाद इसको भी हम थोड़ा सा बरा कर देते हैं अब टोटल को मिलाके हम एक काम करते हैं कि जब इसे हम print कर रहे हैं, तो क्या ही अच्छा लग रहा है, अभी पूरा अच्छा नहीं लग रहा है, एक काम करते हैं, हम पूरे को select करेंगे, और यहां तक, यहां तक हम एक borderline दे देंगे, तो एक बरा मोठा line देंगे, जिससे कि यह देखने में थोड़ा अच्छा लगे ठीक है, अब क्या है, अब यहां पे हम चाह रहे हैं, last वाले जगा पे, यहां पे, हम इसे कर देंगे feel, तो अच्छा दिखना चाहिए, इसलिए मैं कर रहा हूँ ऐसा, भी 123, आई अब तो address देने दे भी डर लगता है, पता नहीं YouTube क्या कर दें इस पे, तो मैं क्या लिखूं, वो भी समझ में नहीं आता है, तो B123, यह भी मैं डम्मी ही लिख रहा हूँ, और उसके बाद हम डाल देते हैं, DLF, अंकूर बिहार, साकेत, और दिल्ली कर देता और 3 को डाल देता हूँ, 0011, 0017, इससे भी हम कर देंगे थोड़ा बड़ा, इससे center में कर देते हैं, यहाँ पे भी, और इससे थोड़ा बड़ा कर देंगे, हलाकि इतना बड़ा करने की जोगत नहीं है, और इसके नीचे हम यहाँ पे डाल देंगे, कोन नमबर और वेपसा और भी बहुत कोई डाल सकते हैं, आप देखो इसे आप अपने अनुसाय डिजाइन कर सकते हैं, जैसा करना है, इसे थोड़ा छोटा ही रने देते हैं, अभी ये कैसा लग रहा है, अभी देखने में अच्छा लग रहा है, तो यहां तक तो हो गया हमारा काम, अब इस ही को हम बीच में यहां पर गैप देंगे अभी बी जादा है तो हमें काम करेंगे इसका और इसका height थोरा कम कर देंगे तो यहां से हम height करेंगे कम जिससे क्या होगा कि दोनों के जो size है ना ब्रावर रहेगा तो इसको हम कर दते हैं 5 तो अब ही क्या ये आ गया पूरा page में, अगर एक पेज़ब print निकाले तो पूरा आ जाएगा, अब यहाँ पर एक छोटा सा line दे देते हैं, तो हम यहाँ पर insert करते हैं, save करते हैं, और इसमें जाके line हम select कर लिते हैं, और लाइन में जाके क्या करेंगे, यहां से पकड़ेंगे, और shift के साथ हम नीचे तक आएंगे, यहां तक, ठीक है, इसे थोरा center कर दीजे, इसे black ही कर देते हैं, और इसमें dash का देंगे, dash वाला, यह dash वाला लेते हैं, right, कि यह क्या है, कि इसके बीच में हमें काटना है, एक क इसकी copy है, student के copy है, एक किस का है, parents का है, तो चलिए, हम यहां पे लिख सकते है, student copy and school copy, तो आप यहां पे लिख दिजे, student copy, और यहां पे लिख दिजे, यह हमारा format यहां पे ready हो गया, अब इसमें और भी कुछ अगर आपको बढ़ाना है, तो आप बढ़ा सकते हैं, देखे आप जितना अच्छा design करेंगे, आप design कर सकते हैं, जो इसका method रहेगा, वो same रहेगा, तो चलिए, अब यहां से लिखे, यहां तक हम इसे select करते हैं, और यहां पर इसके border को left border देते हैं, यहां पे भी मैंने नहीं दिया है, तो यहां पे भी हम इसे दे देंगे, इस तरह, और यहां पे भी आप चाहते हो कुछ line आना चाहिए, जैसे कि यहां पे आप इसे नीचे की तरफ करो, यहां पे भी नीचे की तरफ करो, और यहां पे सबको merge कर दो आप, चलो थोड़ा बड़ा कर देता हो, इसे merge कर दो, और इसमें आप लिख दो description, और यहां पे लिख दो यह भी सही है खराब नहीं लगेगा और उसके बाद आप देखो प्रिंट देखे कैसा लग रहा है तो अभी कुछ ज्यादा अच्छा लुक दे रहा है आपका रिसीट चलिए रिसीट तो बन गया फॉर्मिट अब मुझे प्रिंट निकालना है तो प्रिंट हम कैसे निकालेंगे तो इसके लिए हमें क्या करना है हम अपनी यूजा फॉर्म में जाएंगे यूजा फॉर्म में किस वाले में कोड लिखना है तो हमें यहां से प्रिंट नि कि यहां से भी आप print निकाल सकते हो और edit section से भी निकाल सकते हो जस्ट क्या करना है इसको copy किजे और यहां पर आप इसे paste कर दिजे इसे थोड़ा चोटा करना है तो चोटा किजे और यहां पर देखते है printer का है कोई तो है printer दो है बट यह दूसरे color में है चलिए यह white में है लेकिन white भी नहीं डालना है हमें क्योंकि white डालेंगे ना तो यह background फिर white आयाएगा तो खैर चलिए ठीक है उटना कोई दिक्कत नहीं है यहां पर तो हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं अब यह क्या होगा कि आप यह यहां से open करोगे तो भी आपका यह button दिखाई देगा या यहां से करोगे तो भी आपको button दिखाई देगा क्योंकि कल के last video मैंने बताया था कि हमने cable save को digital किया था print को digital नहीं किया था तो चलिए अब हमें यहां पर लिखना है code तो code हम कैसे लिखेंगे देखें यहां पर तो बहुत सारी information है जैसे अगर आप देखो तो इस excel फाइल में हमें क्या क्या चाहिए हमें session भी चाहिए student id भी चाहिए receipt number भी चाहिए receipt date भी चाहिए student name भी चाहिए class भी चाहिए जबकि इसमें तो यह सारा चीज है नहीं कि बहुत यहां पर registration ID है financial ID है receipt ID है तो हम यहां पर कैसे निकालेंगे कि यहां पर तो सारा detail है और यह form कहां से खुलेगा यह form तभी खुलेगा जब आप यह वाला form open करेंगे तो चलिए यहां पर चलते हैं इस पर double click करते हैं और मान और क्या चीज़े हमें तो date यहां मिलेगा, amount यहां मिलेगा, अब इसके अलावा और क्या चीज़े, चलिए यहां पर और देखते हैं यहां पर total amount जो receive होगा, और jeśli student मिल गया हमें, session मिल गया, receipt होगया, receipt date होगया, अब जो है main जो होगा इसमें, जो समझने वाली बात है कि य तो यहां पर आपने फी रिसीट किया है तो यह calculate कैसे करेंगे कि इसका total पैसा कब तक कितना बचा हुआ है तो देखिए इसके लिए हम क्या करेंगे एक internal calculation करेंगे क्या calculation करेंगे कि यह किस date का receipt निकल रहा है इसके पहले का calculation निकलेंगे किसी भी एसकूल में यह एक नियम गरूर होता है कि जिस वक्त उस financial year में आप कभी भी admission करवाते हो तो पैसा आपको कब से देना होता है अप्रिल से देना पड़ता है देखिए इसमें और भी advance किया जा सकता है कि आप उसमें चेक कर सकते हो कि इसका starting कब से होना चाहिए मैंने उस चीजों को इसमें आड नहीं किया है हम इसमें पूरा financial year लेकर चल रहे हैं तो चलिए यहाँ पे हम print बटन इसका नाम देते हैं print या pdf दोनों हम निकालेंगे तो print pdf नाम कर देते हैं और इस पर double click करते हैं किस seat में हमें क्या लेके जाना है लूप के थूर चलाना है या बीना लूप के चलाना है तो देखो यहाँ पे कोई जादा control नहीं है कि आपको लूप चलानी की जगवत पड़े यह total कितने है चार दू छो एक साथ आठ और नौ टोटल नौ ही फिल्ड है जहाँ पे आपको डाटा फिल्ड करना है तो इसके लिए लूप चलानी की जगवत नहीं है अब आप कहेंगे कि नौ तो एक में इसमें भी तो है तो उसके लिए चिंटा मत करो उसके लिए भी एक ही लाइन जा होगा कि अगर रिसीट आइडी यहां नहीं है तो यह प्रिंट नहीं निकले राइट तो रिसीट आइडी का नाम क्या है टी एकस्ट वर यहां पे किजिए इसमें बारे में बेसिक बताया था ना सेम उसी पे प्रेक्टिस करके हम यह बता रहे हैं तो इसलिए इससब चीज़ों को अगर समझना है तो इसके पहले के विडियो को जरूर देख यैनि जो भी बेसिक का है खास करूस से तहुत नहीं होता है बताने को तो बहुत सारी चीज़े हैं उसको आप जब तक प्रेक्टिस नहीं करोगे समझ भी नहीं आएगा क्योंकि कि एक ही चीज को दस जगव पे दस तरीके से यूज कर सकते हो लेकिन जो मैंने भीविया पांच छे वीडियो बताया है वो मेन होता है उसी के बेस पे सारा पोड़ाम बनता है तो खैर चलिए आगे बढ़ते हैं अब हमें क्या चाहिए अब देखिए इसमें क्या क्या लिखेंगे तो कि हो लूप भी अगरा चलाते हो तो कंसे कम 6 लाइन का कोड़ तो लिखना ही पड़ेगा तो इससे जैज्य है कि हमिए। 364 यहां पे चलते हैं और यहां पे करते हैं यह कोंसा है रेंज है था ह। हम कहाएंगे यहां पे सिट और कितने नमबर में यह सिट 1 ह यहां पे, तो यह कितना सीट 3 है, यहां करेंगे bit, seat 3, in the bit, और यहां पे करेंगे dot range, यह क्या है, session, b5 है, और इसका session क्या है, i5 है, तो यहां पे लिखेंगे b5, i5, और यहां पे करना होगा txt 3, अब उसके बाद हमारा क्या है, इसमें, हमारा student ID है, तो student ID हमारा इसमें था, registration station ID कितना number है TXT 2 है तो हम यहां पर चलेंगे और यहां पर डाल देंगे इसी वह copy कर लिजे और यहां पर paste करें किजे इसका F5 और M5 तो इसको किजे F5 और इसको किजे M5 तो चलिए इतना ही का पहले एक चेक करते है कि यह data जा रहा है कि नहीं जा रहा है तो चलिए सबसे पहले चलते हैं user form में यहां पर हम click करते हैं और यहां पर हम किसी एक पर click करके इसको print करते हैं तो देखिए क्या data आपका पूरा आया है यहां पर भी आ गया है यहां पर भी आ गया राइट अच्छा इसमें आ गया है financial year ही वह गलती है तो उसको हम सही करेंगे कहां से सही करेंगे तो हम सही करेंगे अपने print code में तो यहाँ पे करना है ext2 उसके बाद आता है receipt number बहुत सारे लोग बोलते हैं कि receipt number अगर generate हो तो उसके साथ text भी आना चाहिए तो दिखें उसका बहुत ही simple सा तरीका होता है कि आप visual यानि देखने के लिए text में डालो लेगिन जब search करना हो तो आप number डालके ही search करो तो चलिए कोई नहीं यहाँ पर चलिए यह कितना है b7 और i7 तो फिर इसी को copy किजिए और यहाँ पर किजिए b7, i7 और इसमें कौन सी value हमें आना है b7 और i7 receipt number यानि txt 1 आना है उसके बाद यह student name b9 और i9 में तो b9 और i9 में हमें कहां से लेना होगा data अब यहाँ पर आप सबजना होगा थोड़ा क्योंकि student का नाम और class हमारे पास यहाँ पे नहीं है यहाँ पे नहीं है तो है कहां पे इस page में multi page में class हमारा txt 3 है और यह कितना है txt 9 है student name और class लेना है, तो student name हमारा कहा है? यहाँ है, यह क्या है? txt 4 है, और class कितना है? txt 3 है, तो name txt 4 है, तो पहले हम चलते है, txt name में चलते है, तो name हमारा है, यहाँ यह कितना है? b9 और यह कितना है? i9, तो b9 और i9 में चलिए, sorry, b9 और i9 में चलिए, और यहाँ पर करेंगे, user form 1 क्या क्योंकि user form 1 में ही यह सारा data है हमारा ठीक है और इसमें नाम क्या है नाम का नाम का है txt4 तब इसमें जाके करेंगे user form 1.txt4 और उसके बार हमारा आता है यहाँ पर क्या class और यहाँ है class यानि f9 और m9 f9 m9 को यहाँ पर डालेंगे इसको कर देंगे f9 और यह कर देंगे m9 और इसमें हमें क्या देना है इसमें हमें इसका देना है तो class का नाम क्या है txt3 तो हम यहाँ पर कर देते है TXT 3, इस बटन पे ही चलेंगे और यहां कर देंगे TXT 3, तो यहां पर तो हो गया data हमारा, यह सब हमारा fill हो गया, अब हमें क्या fill करना है, amount fill करना है, तो amount हमारा already कहां पे है, अच्छा receipt date को हमने नहीं डाला है, F7 और M7 में, F7 और M7 में हमने कुछ नहीं डाला है, तो आप एक काम करो, इसको कॉपी कर लेते हैं, कॉपी बस इसलिए कर रहे हैं कि repeat ना करना पड़े, हमें बार बार लिखना ना पड़े, और इसमें जो है, जो date है, हमारा ये date है, इस date को हम लेंगे, control का नाम क्या है? तो यहाँ पर कर देंगे, तो यहाँ पर कर देंगे, तो यहाँ पर value नहीं करना है, ध्यान दिजेगा, value कहाँ पर देना है, यहाँ पर amount है, date वगएरा और text वगएरा में हमें value देने की जगवर नहीं है, ओके, registration ID में आप दे सकते हो, text, तो registration ID हमारा कितना में था, student ID यह था, student ID हमारा कितना F5 में है, मतलब इस वाले में हमें चाहिए, तो यहाँ पर dot value कर दिए, जहाँ पर number का use हो, वहाँ पर value किजेगा, और जहाँ पर date होगा, उसके लिए भी value का use करेंगे, तो txt5 dot value, क्योंकि अगर value में अगर transfer नहीं करेंगे data, तो उससे क्या होगा, कि जो text जाएगा, जो आपके text box से date जाएगा seat में, वो text के format में चला जाएगा, तो फिर उससे आप calculate कुछ भी नहीं कर प्राएंगे, तो इसलिए ध्यान रखिएगा, अब आता है हमारा amount, amount कितना है इसमें, यह हमारा f11 है, और यह कितना है, m11 है, तो हम यहाँ पर इसी को copy करते हैं, और यहाँ पर paste करते हैं, f11 और m11, 11, और इसके जगा पर यह वाली value क चाहिए, यहाँ पर, तो यहाँ पर, यह कौन सा है, f17 और यहाँ पर है, m17, तो इसी में डाल देजे, comma f17, comma m17, एक ही में डाल देजे, आपको अलग-लग लिखने की जगत नहीं है, तो यहाँ तक हो गया आपका date, अब आता है कि यह balance amount हम कैसे निकालेंगे, इस चीज को न निकाल ले, तो भी तो problem होगा, मानल जी कि next year class change हो जाता है, financial year change हो जाता है, registration ID तो same रहेगा, तो हम केवल registration ID से तो check नहीं कर सकते हैं, हमें check क्या करना होगा, financial year से और registration ID दोनों से, इस दोनों को match करेगा, और उसके बाद check करेगा कि कहाँ पर क्या data है, मतलब की activity भी कितना है इड्विशन फी कितना है, तो यहाँ पर हम चलेंगे, ती पहले क्या है इसमें, तो हमारा है सबसे पहले admission फी, हम लिखेंगे, admission फी is equal to, यहाँ पर worksheet function का यूज करेंगे, worksheet function dot sum if s, सामी phase का यूज किया है कभी, करते ही होंगे, सामी phase में क्या करना होता है, हमें sum किस को करना ह तो हमें sum करना है j to j को तो हम यहां पर करेंगे j to j j में हमारा क्या है addition form है comma लेकिन j to j यहां पर नहीं लिख सकते है j to j कहां seat में लिखा जाता है यहां पर क्या लिखना होगा आपको dot range j to j comma हमारा first karakterिया क्या होगा यही होता है sum if s का syntax अगर आप यहां पर sum if s लिखते हैं तो सबसे पहले पूस्ता है कि sum range हमारा जो column है वो डाल देंगे उसके बाद करेक्टरिया है तो पहला करेक्टरिया हमारा होगा राइस्टेसन id और दूसरा करेक्टरिया होगा हमारा financial id इसलिए हम यहां पर क्या करेंगे हम यहां पर यही चीज़ कर रहे है कि पहले j को हम sum कर रहे है दिन हमारा करेक्टरिया क्या होगा तो पहले होगा करेक्टरिया range a to a कोमा और करेक्टरिया कहां पर है जो range है shredring है उसके research क्या हमें registration idू And registration ूँ हमारा कितने do me.txt-to.value, registration id hier किस column में you .link this souvenir Of to इसरे नमबर में है, तो चलिए, यहाँ पर देख लिजिए, financial rate कितना है, txt3, तो यहाँ पर हम करेंगे, me.txt3, यहाँ पर value देने की जववत नहीं है, अब चलिए, अब admission fee के बाद हमें क्या लेना है, admission fee के बाद हमें लेना है, यहाँ पर, चलिए, हमें लेना है activity fee, activity fee कितने में है, k में है, तो just इसको आप copy कर लिजे, इसको कर लिजे, activity fee, और j के जगा पर क्या कर देंगे, k कर देंगे, just यह cable change करना है, बाकि सब सेम रहेगा, उसके बाद हमारा क्या है, annual fee, तो हम यहाँ पर चलते हैं, इसको कर देते हैं, annual fee, और k के बाद क्या है हमारा, l है, तो हम इसे l कर देते हैं, right, उसके बाद क्या है, tuition fee, तो चलिए, सब का निकालना होगा एक बार, तो हम यहाँ पर करेंगे, tuition fee, ठीक है, tuition fee हमारे कितने में हो जाएगा, तो tuition fee हमारे हो जाएगा M में, तो हम यहाँ M कर देते हैं, और उसके बाद, हमारा हो जाता है, transport fee, transport fee हमारा कितने में हो जाएगा, तो यह हो जाएगा हमारा N में, M के बाद N होता है, right, चलिए इसको चेक करते हैं एक बार, चलिए यहाँ पर चलते हैं, पढ़ गया है इसको run कि तो यहां तक data तो आ गया होगा आपके Excel में जैसे आप देखेंगे यहां पर यह चेंज नहीं होगा अभी यहांँ बात नहीं यहां चलिए यहां पे अधिशन फी आपका जीरो आया यहां पे अक्टिविटी कि क्या जीरो आया यहां एन्वल फी जीर लेकिन हम यहां पर एक गल्टी क्या किये हैं यह किस सीट के लिए हम कर रहे हैं सीट 3 के लिए जबकि यह कोट किस कोट सीट के लिए सीट 1 के लिए है तो यहां पर फिर लिख दिजिए आपको रहेगा और इस बीच में अगर इसका code लिखना चाहेंगे इस seat का ता आपको पूरा seat के साथ नाम लिखना पड़ेगा तो हला कि हमें जववत नहीं है इसमें केवल यही चाहिए तो हम यही तक रहने देते हैं और इसको run करते हैं अब चलिए एक वार और इसमें चलते हैं run करते हैं print पर क्लिक करते हैं effort प्रेस किया आप देखिए अब आपका सारा value यहां पर आएगा 10 यार आ गया activity भी 25 यार आया यह गलत कुछ आड़ आया क्या 10 यार था क्या है यहां पर से लिए इसे stop कीजिए क्या है यहां पर हमें लगता है कुछ न कुछ इसू हुआ है क्या इसू हुआ है तो चलिए यहां पर देखिए क्योंकि यहां पर 20 यार ही है इसका मतलब है कि same registration ID से 5 है इसका मतलब हमारे पस तो चलिए इसको search करके देखते हैं हाँ यह 5 बार entry हो गया है क्यों क्योंकि यह financial year same है और class अलग-लग हो गया है जबकि यह financial year change हो जाना चाहिए था राइट तो यहां पर हमने गलती किया है यह भढ़ने में demo file बना रहे थे मैंने कहा ही था पहले कि सारा का सारा dummy है अब यह class दो गया तो यहां पर क्या हो जाएगा यह 25 हो जाएगा यह 26 हो जाएगा तो चलिए हम जल्दी से इसे करके आपके सामने आते हैं तो चलिए तो यह 39-30 तक हम कर लिये हैं मैंने 24-25 से start किया था जबकि हमें यह start करना चाहि problem नहीं होना है अब चलिए यहां पर run करते हैं इसे और यहां पर हम double click करते हैं और इस बार इस पर double click करके print पर क्लिक करते हैं इस बार देखिएगा आपका जो amount है वो correct आएगा यह देखे 20,000 आया, 5,000 आया, देन आया 10,000, fusion fee 4,000 और transport fee 2,000 लेकिन अब total पैसा कैसे निकालें कि इनका कितना violence बचा है, तो चलिए, यहां पर हम चलेंगे, basically हम देखेंगे कि हम किस date का निकाल दे हैं, किस date का receipt काट रहे हैं, तो यह चीज़ आपको याद रखना होगा, ध्यान रखना होगा, लेकिन अब यह सवाल आगा कि financial year फिर निकाले, कि April के बाद April से start हो, तो एक in date, in date हमारा क्या हो जाएगा, कि जिस date में हम receipt निकाल रहे हैं, तो यह कितना है, txt4 है, तो हम यहां करेंगे, me.txt4.value कर देंगे, यहां आप इसे c date भी कर सकते हैं, c date, चलिए, इसे c date कर देते हैं, और starting date क्या होगा, A Starting Date हमारा क्या होता है, April होता है, तर हम यहाँ पे देदेंगे, C Date, और C Date में हमें क्या देना है? यहाँ पे लिख देंगे हम 1,4 और जो भी Financial Year, Financial Year हमारा कौň सा है, Financial Year हम कहां से निकालेंगे, Financial Year हम निकालेंगे, and, Financial Year में पहले क्या लिखा हुआ है, 2024-25, यानी पहला 4…? left me dot txt2 sorry txt3 dot value या txt3,4 और इसे close कर देंगे अब इसे stop किजिए और इसे run किजिए एक बार यहाँ पर हूँ गये हैं यहाँ पर double click किया और print पर click किया चलिए यहाँ तक हम आजाते हैं जल्दी से और start date इंडेट देखिए क्या निकला ही है यह 14-2024 हो गया क्योंकि financial year जो हो गया start 24-25 हमने इसलिए डाला है तो 24 आ गया और इंडेट क्या हो गया हमारा यह 1927 क्यों आ रहा है जबकि यहाँ पर date क्या है एक अक्टूबर 2024 है तो यह क्या है यह TXT4 में 10 year amount आ रहा है मतलब यह TXT3 है sorry इसे TXT3 कर दिजे नए TXT3 में हमारा यह आ रहा है financial year चलिए इसे एक बार देखी लेते हैं यह कितना है date TXT5 है इसे लिए यह error दे रहा था तो हम इसे यहाँ पर कर देंगे TXT5 अब फिर से एक बार run करते हैं और देखते हैं कि सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो चलिए इसको यहाँ पर click करते हैं और reflect करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे यह आपका आगया 142024 और यह आपका आगया 1102024 मतलब आप यह receipt कब काट रहे हैं 1102024 को राइट आप 1102024 है तो यह जो total यह आपका tuition fee और transport fee है वो कितने महीने तक का होना चाहिए तो अपडिल होना चाहिए माई, जून, जुलाई, अगस, सप्तेमबर, अक्कूबर यह एराउंग 7 मन्त का तो 7 मन्त निकालेंगे कैसे तो उसके लिए हम यहाँ पर करेंगे do until STDate is equal to E in date यह जब तक करेगा जब तक कि यह STDate जो है sorry STDate greater than in date in date से ज़्यादा ना हो चलिए, यहाँ पर अब हम चलते हैं और यहाँ पर कर देंगे loop अब यहाँ पर हमें क्या calculate करना है हमें total number of month निकालना है month number is equal to month number plus 1 right, चलिए, अब यहाँ से एक वार इसको run करते है तो चलिए, यहाँ चला अभी यह month कितना है one हो गया, दो हो गया, तीन, चार, पांक, छे, साथ लेकिन अभी यह क्या है, infinite हो गया है मैंने आपको बताया था loop पहले class में कि do until में यह क्या होगा, बंद ही नहीं होगा इससे आप run करते चले जाएं, यह बंद ही नहीं होगा क्यों क्यों क्योंकि यह esti date इसके बराबर में जा ही नहीं रहा है तो इसको हम बराबर कैसे करेंगे तो सबसे पहले तो इसको zero कर दी जब है लू को month number is equal to zero तो यहाँ पर run करते हैं अब यहाँ पर जब month calculate हो जाए तो हमें इस date को एक month से बराबर देना है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे esti date is equal to date serial year करतेंगे कौन सा हमारा हो जाएगा esti date month हमारा क्या हो जाएगा esti date और day हम क्या ले लेंगे day हम कोई भी लेंगे एक ले लेते हैं but month हमें क्या करना है एक एक बार बराबराना है इसलिए मन्थ में हम क्या किया, प्लस वन कर दिया, अब इसको रन किजिए, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ के बाद बाहर निकल गया, टोटल मन्थ कितना हुआ है, साथ हो गया, हमें साथ ही चाहिए था, क्योंकि यहां पे क्या डेट था, एक अक्टूबर था, मतल करना होगा, जो फिक्स अमांट है, उसको तो एक बार दिखाएंगे, जैसे कि हमारा एडिशन फी, एक्टिविटी फी और इन्वल फी है, अब जो मन्थली कौन है, टांसपोर्ट फी और टीशन फी, तो इसको हम यहां पे क्या करेंगे, तो यहां लिख देंगे, टीशन फ टांसपोर्ट फी, मल्टिप्लाई बार, मन्थ नमबर, अब देखे, अब हमारे पास टीशन फी हो गया, टांसपोर्ट फी हो गया, बाकी अडिशन फी अक्टिविटी और अन्वल फी सब हो गया, अब मुझे यह देखना है कि पैरेंट्स ने कितने पैसे दे दिये हैं, त तो सेम यही फर्मूला यहां पे भी यूज होगा, लेकिन यह किस सीट के साथ होगा, यह होगा आपके रिसीट फी, यानि सीट टू के साथ काम होगा, यहां पे करेंगे विट सीट टू, और यहां पे कर देंगे एंड विट, और यहां पे इसे पेस्ट कर देते हैं, और य करना है registration ID B है तो हमारा ये B हो गया registration ID और ये जो registration financial year है वो कितने में है तो C में है तो हम यहाँ पर इसको कर देंगे C लेकिन ये तो केबल है कि उस case में था जब हम उसके master database से data को ले रहे थे लेकिन यहाँ हमें देखना है कि एक दस से पहले उन्होंने कितना पैसा हमें दे दिया है तो यहाँ पर कौन सा है ये गरेक्टरिया ए है तो फिर से इसी को आप copy कर लिजे और यहाँ पर comma करके इसे paste कीजे और इसको कीजे अब ये date है तो date हम कैसे निकालेंगे तो यहाँ पर आप पॉमा देखर लिखेंगे less than is equal to and in date यही हमारा in date ही जो था text box जो हमारे receipt में date था वो in date था लेकिन जब आप ये वाला function यूज करते हैं यहाँ पर less than is equal to का कोई function यूज करते हैं तो ये format काम नहीं करेगा तो इसके लिए हमें यहाँ पर क्या करना होगा इसे इस in date को change करना पड़ेगा तो यहाँ पर लिख देते हैं हम our date is equal to format in date कॉमा इसको हम number format में convert कर देंगे ठीक है नहीं तो क्या होगा कभी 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 काम भी करेगा कभी कभी ये issue देगा और sum न करेगा तो हम यहाँ पर कर देंगे our date less than is equal to our date अब यह यहाँ पर आने के बाद payment received हो गया तब balance हमारा कितना बचा तब सीधा किजिए views amount is equal to उपर से जितने हैं सब को जोड लिजिए क्या क्या था हमारा admission fee admission fee plus activity fee plus annual fee plus tuition fee plus transport fee minus pay receive तो यहाँ पर dues amount आ गया हमें कहाँ डालना है इस receipt वाले feet में हमें डालना है यहाँ पर कहाँ पर तो B20 में और I20 में तो यहाँ पर करेंगे dot range अब आप कहेंगे कि यहाँ पर हम dot range क्यों रहे है क्योंकि यह इंड इसके साथ चल रहा है seat 3 के साथ इसलिए यहाँ पर भी seat 3 लिखने के जोगवत नहीं है dot range यह क्या था sorry B20 और I20 यहाँ पर करेंगे B20, I20 is equal to use amount right अब चलिए इसे finally run करते है तो इस पर यहाँ पर click किया यहाँ पर click किया और इसे print किया तो चलिए इसे run किया run हो गया अब देखते हैं कि हमारा receipt हमारा तयार हुआ कि नहीं हुआ तो यहाँ पर देखिए total amount कितना 10 जार आ गया 67,000 बचा हुआ है तो अगर आप यहाँ पर देखें April से पहले हमारे पास केवल 10 जार पर आया था और total कितना था हमारा total दो calculate करके बता ही दिया कितना है इसी लिए यहाँ पर यह 66,000 आ गया अब इसको formatting कर लीजे इसको number format में कर दीजे इसको भी number format में कर दीजे इन सब चीजों को bold कर दीजे अच्छा रहेगा यह देख रहे है receipt number यह text में आ रहा है क्यों text में आ रहा है क्योंकि जो हमने यहाँ पर डाला है न B7 में आप यहाँ पर देखना B7 और यह text 1.value नहीं किया अगर value कर देता तो वो text नहीं आता यह text देख नहीं इसमें text का cover आ रहा है तो यहाँ पर यह आ गया तो यहाँ पर आप करेंगे seed3.exportfixitasformat और किस format में करना है तो PDF में करना है और यहाँ पर file path दे दीचे तो मान लिजे कि हम D में receipt के नाम से बना लेते हैं PDF.pdf यहाँ पर आप file path पूरा बना के कर सकते हो यहाँ पर हमें देना है comma अब हम इसे अगर run करें अगर हम यहाँ print करते हैं तो print भी चला गया और यहाँ पर आपका PDF भी generate हो गया अब आप थोड़ा सा यहाँ पर notice करना है कि यहाँ पर कितना आ रहा है 67,000 अब हम मान के चलते हैं कि October month में ही एक तरिक के बाद एक और payment receive करते हैं एक तरिक से पहले तो क्या होता है तो चलिए यहाँ पर चलते हैं और इसको यहाँ पर run करते हैं इस पर गया यहाँ पर edit पर गया और यहाँ पर add हम करते हैं और यहाँ पर कर रहे हैं कि इस वार जो है यह हम करते हैं September, October October में हम 8 तरिक को हम कितना 10 याड रुपय और receive कर लेते हैं और यहाँ पर payment receive कर देते हैं और save कर देते हैं अच्छा यहाँ पर save करने के बाद हाँ आज एक आया भी था एक ही comment आज आया था कि यहाँ पर कुछ error आ रहा है date range का, इसलिए आ रहा है कि यहाँ पर हमने कल उस दिन change नहीं किया था, तो यहाँ पर basically क्या है कि यह E के बाद आप F इसको कर देज़ेगा, यह issue आया था, तो इसको आपको यहाँ पर कर देना है, right, अब इसको जब run करेंगे तो आप देखेंगे अभी आपका यहाँ पर आ गया है, अब चलिए हम इसका receipt पहले वला निकालते है एक October वला, तो क्या यह इस बार same आ रहा है या change हो गया है, तो अभी देखें पैसा आया है, लेकिन कोई फरक नहीं परा क्योंकि वो 67,000 ही है, क्यों मान लेते हैं, कि 27 नॉंबर में चलते हैं, और इसका print निकालते है तो 27 नॉंबर में जब प्रिंट की है, 43,000 क्यों बच रहा है 43,000, इसके पहले क्या था, 57,000 था तो यहाँ पर क्या हुआ है, 57,000 वाला 6,000 नॉंबर मंत का भी तो add होगा तो नॉंबर मंत का जब एड हुआ, तो यह total कितना हुआ, 63,000 हुआ, तो इसमें से 20 यार माइनस हुआ, इसलिए यहाँ पर 43 यार डियू जगी दिखा रहा है उसके बाद हमने बता ही दिया है कि इसे आप print कर सकते हैं, या PDF कर सकते हैं, और PDF बनने के बाद आप उसको WhatsApp कीजिए, mail कीजिए, everything आप कर सकते हैं आज का वीडियो कैसा लाया, जरूर बताना और जो statement है, जब कभी बच्चे के parents आएंगे और आपसे पूचेंगे कि मुझे थोड़ा हिसाब दो, तो हम कैसे बना के देंगे इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में आपके बताएंगे क्योंकि यॉल लेडि बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है, इसे के साथ धन्यवाद